पूरी दुनिया इस टाइम सिर्फ एक चीज सोच रही है, kalki 2898 ad में prabhas का रोल क्या है, वो खुद kalki है या फिर भगवान शिव का अवतार भैरवा। जवाब खुद nag ashwin ने दिया, साथ में फिल्म की कहानी का आज तक का सबसे बड़ा हिंट भी रिवील कर दिया। ऐसी खतरनाक प्लानिंग, होश उड़ जाएंगे आपके। kalki से फैंस की सबसे बड़ी शिकायत, फिल्म के मेकर्स उस लेवल पे इसको प्रमोट नहीं कर रहे जितना ये एक्चुअली में डिजर्व करती है। तो फिल्म की टीम ने सबको चुप करा दिया एक नया प्रमोशनल कंटेंट डाल के। दिमाग वाली चीज है ये, दिमाग वाली ऑडियंस के लिए। Prelude of kalki नाम से एक वीडियो आया है जो एक्चुअली में एक इंट्रोडक्शन जैसा है kalki की दुनिया में कदम रखने से ठीक पहले। और यकीन मानिए जिस डिटेलिंग के साथ nag ashwin एक एक चीज समझा रहे हैं ना, बॉस 27 जून को इंडियन सिनेमा के Day 1 सारे box office records finish, RIP. सबसे पहले तो इस वीडियो को देखकर उन लोगों का शक दूर हो जाएगा जो ये सोच रहे हैं कि kalki कहीं आदि पुरुष 2.0 तो नहीं बनने वाली। बॉस गॉड लेवल विजुअल्स हैं इस छोटे से वीडियो में, एक पूरी अलग दुनिया तैयार कर दी गई है। सिर्फ स्केचेस देखकर आंखें फट गई तो थिएटर में क्या होगा। वीडियो की शुरुआत nag ashwin ने ये बोलकर की है कि उनकी फिल्म महाभारत के सीक्वल जैसी है। महाभारत में क्या हुआ वो तो सब जानते हैं, उसके बाद क्या, आगे की कहानी। बस यहीं से kalki की शुरुआत होने वाली है। फिल्म का फर्स्ट सीन शायद महाभारत की बैटल का क्लाइमैक्स होगा जिसमें खुद भगवान कृष्ण के दर्शन भी हो सकते हैं। हाँ, वैसे अंदर की एक खबर बता दूं, पता चला है kalki के अंदर 1 2 3 नहीं, कम से कम 15-20 छोटे छोटे लेकिन पावरफुल कैमियोज होने वाले हैं। यहाँ पे एक चीज आप अच्छे से समझ लो, अभी जो अश्वत्थामा वाला कैरेक्टर teaser trailer में बार बार आ रहा है ना, जिसने सबसे ज्यादा इंप्रेस किया सबको, वो सिर्फ 1% है एक्चुअल फिल्म का। माने कहानी में सिर्फ अश्वत्थामा नहीं, आपने जितने कैरेक्टर्स के नाम सुने हैं महाभारत में वो सब फिल्म के अंदर होंगे। यहीं से आता है पॉइंट नंबर 2, जब nag ashwin खुद अपनी फिल्म को डीसी, मार्वल, स्टार वॉर्स जैसे हॉलीवुड जायंट्स का कंपटीशन बता रहे हैं। ओवर कॉन्फिडेंस ना, सेल्फ बिलीव, उनको भरोसा है अपने माइथोलॉजी साईफाई वाले टॉपिक पे, जिसे सुपर हीरो का बाप वाली फिल्म बना के तैयार की गई है। देखो, nag ashwin थिएटर्स में हमें वो देना चाहते हैं जो रामायण और महाभारत कई सालों से लोगों को समझा रही है, अच्छाई वर्सेस बुराई की लड़ाई। और यहीं पे सबसे बड़ा सीक्रेट रिवील कर दिया उन्होंने जब ये बताया कि हर युद्ध को खत्म करने के लिए एक भगवान अवतार लेते हैं जो हार जीत का फैसला करते हैं। जैसे भगवान कृष्ण ने महाभारत में पांडवों का साथ देकर कौरवों की चाल पे पानी फेर दिया था, बट कलयुग उसी लड़ाई के साथ शुरू हो गया था। kalki में होगा ये कि हीरोज वर्सेस विलन्स की लड़ाई होगी भयंकर वाली, जैसी हर युग को खत्म करने से ठीक पहले होती है, रामायण महाभारत, समझे। और 99% ये बात कंफर्म्ड है कि इस लड़ाई में हीरोज को कैप्टन करने वाले हैं prabhas माने भैरवा, जो भगवान शिव के अवतार होंगे। यहाँ पे अश्वत्थामा भी उनकी टीम में होंगे, साथ में बाकी सारे चिरंजीवी माने जिनको वरदान मिला है अमर रहने का, वो कलयुग की फाइनल बैटल में पार्ट लेंगे। ऑपोजिट विलन वाली टीम के कैप्टन होंगे kamal haasan सर, जो असुर कली हैं या फिर नहीं, वो एक अलग लेवल का सवाल है, उसका जवाब शायद थिएटर्स में ही मिलेगा। और जब ये हीरोज वर्सेस विलन्स की फाइनल बैटल चल रही होगी ना, तब इस जंग में एंट्री होगी एम्पायर भगवान कृष्ण के 10वें और आखिरी अवतार भगवान kalki के। इसका मतलब बैड न्यूज ये हो सकती है कि kalki फिल्म के फर्स्ट पार्ट में शायद हमें बताया ही ना जाए कि एक्चुअली में kalki कौन होने वाला है। प्रोजेक्ट के पार्ट 1 वहीं पे खत्म हो जाएगा जब पूरी दुनिया को पता चल जाएगा कि kalki ने धरती पे अवतार ले लिया है, लेकिन उनके दर्शन पार्ट 2 से पहले नहीं होंगे।
nag ashwin क्लियरली बता रहे हैं, जिस लड़ाई की शुरुआत वो kalki 2898 ad में करेंगे, उसका क्लाइमेक्स डिसाइड करने के लिए ही kalki को फिल्म में लाया जाएगा, उससे पहले नहीं। अब इसका मतलब आप ये बिल्कुल मत समझना कि prabhas का कैरेक्टर तो वेस्ट हो गया, एकदम फालतू रोल है उनका, जब वो kalki नहीं तो इस कहानी के हीरो कैसे हो गए। महाभारत पढ़ी है आपने, टीवी सीरियल्स में तो देखी होगी, भगवान कृष्ण सिर्फ रास्ता दिखाते हैं, उस पर चलकर अर्जुन इस लड़ाई के सबसे बड़े हीरो बनते हैं। आप समझ लो prabhas इस कलयुग के अर्जुन होने वाले हैं, जिनको रास्ता दिखाने के लिए फिल्म के पार्ट टू में भगवान kalki की एंट्री होगी। एक्टर कौन मैं बिल्कुल नहीं जानती। जो लोग आज तक ये बोलते थे ना कि सिर्फ राजामौली को prabhas जैसे एक्टर को इस्तेमाल करना आता है, उनके बिना prabhas का करियर खत्म हो जाएगा, बॉस nag ashwin ने जिस तरीके से prabhas को कलयुग का सबसे बड़ा हीरो बनाने का जो प्लान बनाया है, वो Baahubali से भी टेन टाइम्स बड़ा हो सकता है। Baahubali की लड़ाई तो सिर्फ महिष्मती के किंगडम से शुरू और उतने में ही खत्म हो जाती है, kalki में prabhas पूरी दुनिया के लिए लड़ेंगे, समझ रहे हो। अच्छा एक चीज और जो मैंने इस वीडियो में नोटिस की है, हम लोगों का ध्यान अभी तक सिर्फ फ्यूचर पे जा रहा है, कैसे फिल्म 500-600 साल आगे की कहानी दिखाएगी, लेकिन nag ashwin का असली गेम पास्ट में छुपा है। वो पुराने युग भी रिक्रिएट करेंगे, जिसका छोटा सा हिंट अमिताभ सर का अश्वत्थामा लुक था। पूरे पांच साल लगाए हैं nag ashwin ने इस फिल्म को लिखने में। क्या लगता है आपको सिर्फ एक पार्ट तीन घंटे के अंदर अंदर कहानी खत्म हो जाएगी? बिल्कुल नहीं। kalki 2898 ad सिर्फ इंट्रोडक्शन है kalki यूनिवर्स का, जिसका नेक्स्ट चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि वहां prabhas के साथ kalki खड़े होंगे। फटाफट देख कर आओ वो kalki का नया वाला वीडियो, आपको समझ आ जाएगा मैं इतनी एक्साइटेड क्यों हूँ इस फिल्म को लेकर। भैरवा एंथम से जो काफी लोग डिसअपॉइंट हो गए थे, आप लोगों का इलाज ये prelude वाला वीडियो कर देगा। टेंशन नॉट, सत्ताईस जून को रेडी रहना, डायनासोर कमिंग। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.